Chemistry of Carbohydrate के फिफ्थ लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में बात करेंगे हम म्यूटारोटेशन एंड साथ साथ फ्रक्टोज के बारे में बात करेंगे। ग्लूकोज के बारे में टोटल आपको बताया जा चुका है, अगर आप नहीं देखे हैं तो यूट्यूब में जाकर सर्च भी कर सकते हैं कि आपको ग्लूकोज बाय Teach Stream तो आपको मिल जाएगा। सो that link भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, वहां से जाकर आप पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं। चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है that is a mutarotation. पहले तो हम देखेंगे म्यूटारोटेशन होता क्या है, डिटेल में जानेंगे। Then हम लोग फ्रक्टोज के बारे में चर्चा करेंगे कि फ्रक्टोज क्या होता है एग्जैक्टली, और आज हम लोग फ्रक्टोज के बारे में डिटेल में बात करेंगे और फ्रक्टोज को कंप्लीट कर देंगे। सो चलिए, मैं विवेक मिश्रा स्वागत करता हूं आपको Teach Stream में एक बार फिर से। चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप लोग जैसे पूछते हैं कि आ, सर नोट्स कहाँ से मिलेगी एंड बुक pdf अगर चाहिए तो कहाँ से मिल सकती है, वो आपको Teach Stream के ऐप पर मिलेगी। ऐप को जैसे डाउनलोड करेंगे, फ्री स्टडी मटेरियल पर जाएंगे तो आपको पूरी की पूरी pdf notes मिल जाएगी एंड पूरा का पूरा आपको हैंड रिटन नोट्स भी यहीं पर अवेलेबल होगा। सो that आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, जाकर तुरंत ही डाउनलोड कर सकते हैं। एंड आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि जितने भी स्टूडेंट सेकेंड सेमेस्टर की का कोर्स अभी तक नहीं ज्वाइन किए हैं, मतलब वो देख रहे हैं कि उन्हें Physics Chemistry Math डिटेल में चाहिए, पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो, जिसमें पूरा का पूरा न्यूमेरिकल सॉल्व हो, ऑल थिंग्स वो, और लाइव क्लास लेना चाहते हैं तो उन्हें आपको ये बैच दी जा रही है जिसकी प्राइस रखी है 2499। अभी जाकर ज्वाइन कर लीजिए, ऑफर चलता रहता है, ये ऑफर 2000 में भी आपको मिल सकती है बैच। तो एक बार जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, क्लिक करिए और ऑफर चेक करिए और ऑफर का लाभ उठाइए। चलिए, जिसमें Physics Chemistry Math तीनों पढ़ाया जा रहा है तो एक बार जाकर जरूर चेक करिएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर म्यूटारोटेशन, और जिसको जिसको अगर एडमिशन लेना है और नहीं समझ पा रहे हैं कि उनका उनके लिए कौन सा बेस्ट कोर्स रहे, तो वो इस नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं 9532039099, इस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर टोटल बात होगी, यहाँ पर कॉलिंग फीचर अवेलेबल नहीं है तो व्हाट्सएप आप कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग पूछ सकते हैं कि मुझे कौन सा कोर्स लेना है। सो that चलिए बात करते हैं हम लोग म्यूटारोटेशन के बारे में। म्यूटारोटेशन होता क्या है एग्जैक्टली, देखिए बात समझिएगा। अभी तक आपने क्या देखा, ध्यान से सुनिएगा। अभी तक आपने देखा जब हम अल्फा डी ग्लूकोज लेते हैं, ध्यान से समझिएगा, जैसे मान लो कोई कंटेनर है, यहां पर अल्फा डी ग्लूकोज रख दिया जाए, ठीक है, अल्फा डी ग्लूकोज, और ये रही आपकी प्लेन पोलराइज्ड लाइट, ठीक है, प्लेन पोलराइज्ड लाइट।
अब जब हम अल्फा डी ग्लूकोज के सॉल्यूशन से प्लेन पोलराइज्ड लाइट गुजारते हैं तो ये उसे 112 डिग्री पर रोटेट करा देती है, 112 डिग्री पर रोटेट करा देती है अप्रॉक्स। अगर आप कंफर्म देखेंगे तो 112.2 डिग्री पर ये रोटेट कराती है। तो मतलब जैसे आप किसी भी प्लेन पोलराइज्ड लाइट को पास कराते हो with, with the solution of alpha D glucose, it rotates the plane polarized light to 112.2 degree. मतलब अब ये इसे कैसे रोटेट करा देगी, एक सौ बारह, एक सौ बारह दशमलव दो डिग्री पर रोटेट करा देगी। और ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, आप सभी जानते हैं, ये हमेशा क्लॉकवाइज ही रोटेट कराती है, इसलिए ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी ही रोटेट कराएगी। तो यहां पर लिख लेंगे ये आपकी प्लेन पोलराइज्ड लाइट है, प्लेन पोलराइज्ड लाइट, और ये आपकी रोटेशन होने के बाद लाइट है, ये 112.2 डिग्री पर रोटेट कराता है। कौन? Alpha D glucose. अगर मैं यहीं पर बीटा डी ग्लूकोज लिया होता, ध्यान दीजिएगा, अगर मैं यहीं पर बीटा डी ग्लूकोज लिया होता, यहां पर बीटा डी ग्लूकोज, मान लो इस कंटेनर में बीटा डी ग्लूकोज रखा गया है, ये अगर ले लिया जाए तो ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट को कितने डिग्री पर पास कराएगी? यहां पर देखिएगा, ये इस प्लेन पोलराइज्ड लाइट को 18.7 डिग्री पर रोटेट कराती है। कितने पर? 18.7 डिग्री पर। हमेशा डेक्स्ट्रो रोटेटरी ही कराएगी, 18.7 डिग्री, ठीक है, हमेशा ये 18.7 डिग्री पर ही रोटेट कराती। कौन? Beta D glucose. Alpha D glucose 112.2 degree पर रोटेट कराता है। लेकिन क्या होगा अगर यहीं पर मैं दोनों का सॉल्यूशन ले लूं, एक तरफ अल्फा डी ग्लूकोज का, एक तरफ बीटा डी ग्लूकोज, दोनों का सॉल्यूशन अगर ले लिया जाए तो क्या मिलेगा? देखो पहले बात समझो, अगर मैं दोनों को साथ साथ एक में ही मिक्स करता हूं, जैसे एक परसेंटेज रख दिया जाए कि 80% आपका अल्फा डी ग्लूकोज रखा गया किसी भी सॉल्यूशन में एंड 20% आपका बीटा डी ग्लूकोज रखा गया, तो 80% जो अल्फा डी ग्लूकोज होगा वो तो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को 112.2 डिग्री पर रोटेट कराएगा, नॉर्मल समझिए 112 डिग्री पर रोटेट कराएगा। बट जो आपका 20% बीटा डी ग्लूकोज है वो तो उसको 18 डिग्री पर रोटेट करा रहा होगा अप्रॉक्स, वैसे तो 18.7 होता है, 18 डिग्री पर रोटेट करा रहा होगा। अब आपको यह समझना है कि जब एक 112 डिग्री पर करा रहा है, एक 18 डिग्री पर करा रहा है, एक तो कम रोटेट करा रहा है, एक ज्यादा रोटेट करा रहा है, बट दोनों को अगर मिक्स, मिक्सचर करा दे, मिक्सचर कर दे दोनों का, तो वो 112 डिग्री से कम एंड 18 डिग्री से ज्यादा पर रोटेट करा रहा होगा।
और ये रोटेशन तब तक चेंज होता रहता है जब तक आपका अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज दोनों इक्विलिब्रियम पे नहीं आ जाते। दोनों जब इक्विलिब्रियम पोजीशन पर पहुंच जाते हैं तो ये रोटेशन फिक्स हो जाता है, रोटेशन बंद हो जाता है, और वो आपका आता है 52 पॉइंट समथिंग 6 डिग्री अप्रॉक्स। वो रोटेशन एंगल ऐसा होता है जो कि फिक्स होता है, उसी को हम बोलते हैं म्यूटा रोटेशन। ठीक है, आओ दिखाता हूं। जैसे यहीं पर मैंने एक सॉल्यूशन लिया आपकी बार, जिसमें अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज दोनों रख दिया, alpha D glucose and beta D glucose दोनों आ गए। अब आप प्लेन पोलराइज्ड लाइट पास कराइए इससे, ठीक है भाई पास कराते हैं। Plane polarised light, plane polarised light क्या होती है, जो कि एक यूनिडायरेक्शनल होती है, एक ही डायरेक्शन में मूव कर रही होती है। ये इसे रोटेशन कराएगा, देखो ध्यान से, डेक्स्ट्रो रोटेशन ही कराता है। और इसका जो एंगल होगा, रोटेशन एंगल, अगर मैं थीटा दिखाऊं, ध्यान से समझिएगा, रोटेशन एंगल जो थीटा होगा that is a less than alpha कितना कराता है, 112.2 degree and greater than होगा, ग्रेटर देन होगा 18.7 डिग्री। मतलब जो थीटा आपका निकलने वाला है वो आपका 112.2 डिग्री से छोटा होगा और 18.7 डिग्री से ज्यादा होगा। क्लियर समझ में आया? अब क्यों ज्यादा होगा? क्योंकि दोनों का मिक्सचर करा दियो आप, एक तो 18 डिग्री पर करा रहा है, एक हमारा 112 डिग्री पे करा रहा है, दोनों का जब मिक्सचर कराओगे ना तो वहां पर निकलेगा कि 18 से ज्यादा और 112 से कम। इसको एक बार नोट डाउन करिए, हम आगे चलते हैं। एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए। अगर ये चीज आपको समझ में आ गई ना तो आपको म्यूटा रोटेशन समझने से कोई नहीं रोक सकता। बट सबसे मेन चीज होती है कि यही आपका जरूरी होता है, यही समझना सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, ये एक बार समझ में आ गया फिर आपको समझने से कोई नहीं रोक सकता। क्लियर हुआ? इतना तो सबको समझ में आया ना? चलो आगे बढ़ते हैं। आगे लिखेंगे इसमें the specific rotation of mutarotation, heading डाले हैं इसमें लिख लेंगे, अभी तो हम समझा रहे थे, अब लिखना आपको क्या है, द स्पेसिफिक रोटेशन ऑफ, ऐसा मत सोचना कि एग्जाम में आ गया तो वो नहीं लिखना, वो भी आपको लिखना पड़ेगा। पहले आपको मैंने समझाता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए एग्जैक्टली लिखना क्या है मुझको ना। The specific rotation of pure alpha D, pure alpha D glucose प्योर अल्फा डी ग्लूकोज का रोटेशन और अथवा और, और beta D glucose, beta D glucose, glucose change over time, change over time, time to reach an equilibrium, to reach an equilibrium value, equilibrium value, and this phenomenon is called, और ये फिनोमिना हमारी क्या कहलाती है, mutarotation. This phenomena is called mutarotation. मतलब कहा क्या गया, ध्यान दीजिएगा, the specific rotation of pure alpha D glucose अथवा pure beta D glucose change over time to reach an equilibrium. मतलब जब अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज दोनों का रोटेशन अब जब इक्विलिब्रियम पे पहुंच जाता है, अल्फा डी ग्लूकोज 112 पर रोटेट करा रहा था, बीटा डी ग्लूकोज 18 डिग्री पे रोटेट करा रहा था, तो ये रोटेशन लगातार चेंज होता रहता है और चेंज होते होते, मतलब चेंज होते होते ये कम रोटेट कराएगा क्योंकि दोनों मिक्सचर है, तो क्या करता है इक्विलिब्रियम में होने की पोजीशन में आते हैं, तो ये रोटेशन लगातार चेंज होता रहता है, चेंज होते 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 एक रोटेशन फिक्स होता है जहां पर अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज दोनों हमारे इक्विलिब्रियम पे होते हैं, दोनों हमारे इक्विलिब्रियम पे होते हैं, वो रोटेशन आपका म्यूटा रोटेशन कहलाता है। मैं बात मेरी समझो, अल्फा डी ग्लूकोज 112 डिग्री रोटेट करा रहा था, 112 दो डिग्री, 112.2 degree, beta D glucose 18.7 degree rotate करा रहा था। लेकिन जब दोनों को मिक्स करा दो, मिक्स करा दो तो अब क्या होगा, ये ज्यादा रोटेशन कराने की कोशिश करेगा, ये कम रोटेशन कराने की कोशिश करेगा, इसलिए ये दोनों इक्विलिब्रियम में आएंगे धीरे धीरे, तो इनका रोटेशन लगातार चेंज हो, ये मान लो 112 से 100 पे आ गया, ये 18 से 20 पे गया, 25 पे गया, 30 पे गया, और ये घटते आ रहा है 80, 70, अ, 65, 66, जितना भी कम होता चला आ रहा है, फिर 55, ऐसे ये 50, ऐसे बढ़ता बढ़ता चला जाएगा। जब 52.6 डिग्री पर रुकता है ये ना, एक ऐसा रोटेशन आता है जिसपे अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज दोनों समान रोटेट करने लगते हैं मिक्सचर कराने के बाद, वो इनकी इक्विलिब्रियम पोजीशन होती है और उसे ही हम उस एंगल को, उस रोटेशन को म्यूटा रोटेशन बोलते हैं, कि जहां पर ये दोनों इक्विलिब्रियम है और प्लेन पोलराइज्ड लाइट को रोटेट करा रहे होते हैं, तो उस रोटेशन को हम म्यूटा रोटेशन कहते हैं। और वो स्पेसिफिक रोटेशन कितना होता है? 52.6 डिग्री होता है। तो आगे लिख लेंगे, आगे लिख लेंगे specific rotation at equilibrium, specific rotation at equilibrium is equal to जो होगा प्लस का 52.6 डिग्री होगा। प्लस इसलिए लगाया जाता है क्योंकि आप ग्लूकोज में प्लस की ही बात करते हो, वो डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, माइनस नहीं होता। ठीक है, नोट डाउन कर लेंगे। यही आपका म्यूटा रोटेशन, इससे ज्यादा कुछ नहीं है म्यूटा रोटेशन। बातें समझ में आई? जब भी पूछा जाएगा म्यूटा रोटेशन की डेफिनेशन लिखोगे, और जो मैंने इसके पहले छपाया आपको बढ़िया बढ़िया फिगर वो आप छाप दोगे बस। अब चलो हम बढ़ते हैं आगे फ्रक्टोज की तरफ। टेक स्क्रीनशॉट सुन, स्क्रीनशॉट लीजिएगा, हम लोग फ्रक्टोज की तरफ आगे बढ़ते हैं। ठीक है, समझ में आया? आ जाओ। फ्रक्टोज, फ्रक्टोज क्या होता है बताओ, कोई बताएगा फ्रक्टोज क्या होता है? फ्रक्टोज भी का भी आपका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर फार्मूला दोनों का सेम होता है, कोई डिफरेंस नहीं होता। फ्रक्टोज और ग्लूकोज में कोई भी डिफरेंसेस नहीं होते मॉलिक्यूलर फार्मूला में। ग्लूकोज का भी C six H twelve O six होता है, फ्रक्टोज का भी C six H twelve O six ही होता है, बट वो एल्डोहेक्सोज था, ये कीटोहेक्सोज होता है। वो आपका एल्डोहेक्सोज मतलब आपका हेक्सा मतलब क्या होता है, छह कार्बन, एल्डो मतलब एल्डिहाइड ग्रुप लगा होता है वहां पे, एंड ओज मतलब ये एक प्रकार का सुक्रोज, एक प्रकार के शुगर की बात की जा रही है, सेकेराइड की बात की जा रही है, तो वो आपको एल्डोहेक्सोज कहलाता था। बट ये क्या होता है, कीटोहेक्सोज होता है, इसमें आपका कीटो ग्रुप लगा होता है। पहले इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला लिख लेंगे, क्या होता है, C six H twelve O six, C बारह H O sorry C six H twelve O six. ठीक है, फ्रक्टोज आपका क्या होता है, कीटोहेक्सोज, यहां पर लिख लेंगे फ्रक्टोज एक प्रकार का आपका क्या है, कीटोहेक्सोज, ये आपका कीटो हेक्सोज होता है। ठीक है, कीटोहेक्सोज, फ्रक्टोज होता है आपका कीटोहेक्सोज होता है। और क्यों होता है, पहले इसका, इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं, इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। यहां पर फ्रक्टोज क्या होता है, ध्यान से समझिएगा। सबसे ऊपर लगता है C H two O H, फिर आता है इसमें carbon, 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 carbon and C H two O H. ठीक है, उसमें ऊपर सी एच ओ ग्रुप लगा होता था, नीचे, नीचे आप C H two O H लगाते थे। C H two O H nothing, सिर्फ सी एच टू ओ एच यही है, C H H O H. हम डायरेक्ट लिखते हैं ताकि आसानी रहे हमको समझने के लिए। इसमें लगता है आपका कीटो ग्रुप, इसमें लगता है आपका कीटो ग्रुप, तो यहां पर डबल बॉन्ड ओ, देख रहे हो ना, एक कार्बन यहां से एक कार्बन यहां से जुड़ा और ये ओ जुड़ा, R two C O keto group.
यही तो होता है ना keto group, C double bond O, this is keto group. अब देखो बात समझो, कार्बन की वैलेंसी यहाँ पर पूरी है, यहाँ पर आपका सेम थिंग जैसे वहाँ पर होता था, पहले वाले में सी एच ओ ग्रुप लगा होता था, दूसरे वाले में ओ एच राइट साइड होता था, तीसरे वाले में एच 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 बताओ राइट साइड लगता था और ओ एच लेफ्ट साइड होता था, ठीक है। फिर देन आपका जितना भी आता था सब ओ एच राइट साइड होता था और एच आपका लेफ्ट साइड। ये होता है आपका सिंपल सा फिगर बना लो। This is fructose, this is fructose, note कर लो, नोट करो सब लोग, इसका फिगर नोट डाउन करेंगे। क्या इसका फिगर सबको समझ में आ रहा है? इतनी बार फिगर बनाएँगे, जैसे ग्लूकोज याद हो गया था ना, उतनी वजह से ये भी याद हो जाएगा, ग्लूकोज की तरह ये भी याद हो जाएगा ना। चलो, ग्लूकोज में क्या होता था, ये कार्बन, यहाँ सी एच ओ लगाते थे, यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर C H two O H, यहाँ पे O H H O H O H H H O H H, हो गया। ये आपका ग्लूकोज होता था, ये आपका फ्रक्टोज है। दोनों में बेसिक डिफरेंस देख लो, बाकी सब सेम टू सेम रहेंगे, बाकी जितना रहेगा सब सेम टू सेम रहेगा। जैसे मैं दिखा दूं अगर आपको, यहां पर आपका लगा है सी एच ओ ग्रुप, ये देखो ये लगा है आपका सी एच ओ ग्रुप, और यहां पर लगा है ये कीटो ग्रुप। कोई अंतर हुआ? ये दूसरे वाले पे लगता है क्योंकि यहाँ पर कायरल कार्बन मिलते हैं और इसका कारण इसकी जो स्टेबिलिटी होती है वो ज़्यादा हो जाती है। ये हुआ। यहाँ पर देखो तीसरे वाले कार्बन पर, तीसरे वाले कार्बन पर जो पोजीशन है सेम पोजीशन ये भी है, ठीक है। उसके बाद इसकी पोजीशन चेक करो, जो इसकी पोजीशन है वही इसकी भी पोजीशन है, कुछ अंतर मिल रहा है? नहीं। उसके बाद इसकी पोजीशन चेक करो, ये भी वही पोजीशन पे है, सी एच टू ओ एच नीचे लगाई है। ये कुछ बेसिक डिफरेंसेस हैं ना, तो एक बार आप देख लोगे तो आपको याद हो जाएगा। दोनों को फिगर को नोट डाउन कर लो। फिर हम बात, बात करते हैं जैसे अल्फा डी ग्लूकोज आपका बना था, alpha D glucose, beta D glucose, वैसे अल्फा डी फ्रक्टोज और बीटा डी फ्रक्टोज कैसे बनता है ना, इसको नोट डाउन करेंगे। Take a screenshot soon, take a screenshot soon, हटाएँ इसको, हटाएँ, चलो आओ देखते हैं। सबसे पहले फ्रक्टोज लिखेंगे, फ्रक्टोज एग्जैक्टली होता क्या है। आप अगर फ्रक्टोज के बारे में बताओगे तो फ्रक्टोज एग्जैक्टली होता क्या है, यहाँ पर लिखेंगे फ्रक्टोज के बारे में। फ्रक्टोज इज ए मोनोसैकेराइड। आप सभी जानते हो ग्लूकोज फ्रक्टोज दोनों हमारे क्या होते हैं, मोनोसैकेराइड होते हैं। यहाँ पर लिखेंगे fructose is a monosaccharide.
ये एक प्रकार का मोनोसैकेराइड होता है। Having molecular formula, having molecular formula, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है, C six H twelve O six, C six H twelve O six. Fructose एक प्रकार का मोनोसैकेराइड होता है, सबसे पहली चीज, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला आपका C six H twelve O six होता है। आगे लिखेंगे इट इज लीवोरोटेटरी। ये क्या होता है, लीवोरोटेटरी, इट इज लीवोरोटेटरी। वहीं पर ग्लूकोज आपका क्या था, डेक्स्ट्रोरोटेटरी। ग्लूकोज आपका डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता था, मतलब वो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को टूवर्ड्स राइट डायरेक्शन मूव कराता था, इसलिए उसे हम डेक्स्ट्रोरोटेटरी बोलते थे। जबकि फ्रक्टोज क्या होता है, किसी भी प्लेन पोलराइज्ड लाइट को टूवर्ड्स लेफ्ट डायरेक्शन मूव कराता है, इसलिए हम इसे लीवोरोटेटरी बोलते हैं। It is a levorotatory, levorotatory because, because क्योंकि, बिकॉज इट रोटेट्स द, आगे लिखा जा रहा है, it rotates the plane of polarise light या plane polarise light, plane polarise light towards the left, towards the left direction, towards the left direction. So it called, इसलिए हम इसे बोलते हैं क्या है एक प्रकार से और डी माइनस फ्रक्टोज। वहां पर प्लस डी ग्लूकोज होता था ना, यहाँ पे माइनस डी ग्लूकोज इसे बोलते हो, क्या बोलते हो, minus D glucose, sorry fructose, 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 minus D fructose. Note कर लीजिए, टेक स्क्रीनशॉट, टेक स्क्रीनशॉट। इसके बाद हम, इसके बाद हम इसे चेंज करना दिखाएंगे, कैसे ये अल्फा बना रहा है, कब ये बीटा बना रहा है, ठीक है। नोट कर लिए, कोई प्रॉब्लम तो नहीं यहाँ तक। आगे चलें, इनोमर्स ऑफ फ्रक्टोज अगर आपको बता दें वो आगे बताएंगे, पहले आप इतना समझो कि ये एक प्रकार का लीवोरोटेटरी होता है। डी ग्लूकोज होता था वहां पर, डी ग्लूकोज, ऐसे आप डी फ्रक्टोज पढ़ोगे, वो प्लस डी ग्लूकोज होता था, ये माइनस डी फ्रक्टोज होगा। क्यों?
क्यों? अब डी इसका नाम क्यों पड़ा ये आप ग्लूकोज वाली वीडियो जाकर देखो, मैं इसमें नहीं बताऊंगा कारण। कारण कि आपको वहां पर ग्लूकोज की भी जानकारी मिल जाएगी और डी के बारे में डिटेल में मैंने चर्चा की है। काफी लोग ये सोचते होंगे कि डी जो है वो डेक्स्ट्रोरोटेटरी कारण लगता था, एल जो है लेवोरोटेटरी कारण लगना चाहिए, बट वो स्मॉल डी स्मॉल एल होता है। ये डी ग्लूकोज और डी फ्रक्टोज की बात हो रही है। जब वहां पर आप देखते थे ऐसे 16 स्ट्रक्चर मिलते थे, चार कायरल कार्बन होते हैं, देख पा रहे हो यहां पर चार कायरल कार्बन है दोनों में, दिखा रहा हूं मैं इधर। चाहे आप ग्लूकोज बना लो, सी एच ओ, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार carbon and C H two O H. अब ये जो होते थे O H H O H O H H O H H और एच, ये चार आपके कायरल कार्बन होते थे, एक दो तीन चार। कायरल कार्बन मतलब चारों अलग अलग कार्बन, मतलब चारों वैलेंसी बराबर है और अलग अलग से जुड़े हुए हैं। तो चार जो कायरल कार्बन है इसमें अगर देखा जाए कितने इसके डायस्टीरियोमर्स पॉसिबल हैं, तो 2 की पावर एन होता है, जितने भी कायरल कार्बन की संख्या होती है 2 की पावर 4 करोगे तो आपके 16 स्टीरियोमर्स पॉसिबल थे इसके, जिसमें से एक ऐसा स्ट्रक्चर था जो कि डी ग्लूकोज कहा गया था। 16 में से एक ऐसा स्ट्रक्चर था जो कि ये वाला है, यही आपका डी ग्लूकोज नाम दिया गया था। उसी के बारे में हम लोग, जो कि सबसे ज्यादा स्टेबल था और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला ग्लूकोज यही था, डी ग्लूकोज, डी फ्रक्टोज, इसीलिए हम इसके बारे में चर्चा कर रहे होते हैं। बातें समझ में आ गई? ये डी फॉर डेक्स्ट्रो और एल फॉर लीवो नहीं ना बताओगे आप, डी फॉर ये, ठीक है। एक डी ग्लूकोज मिला हुआ था उन 16 ग्लूकोजों में से मिलाकर के, जो कि सबसे ज्यादा स्टेबल था और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला था। ऐसे ही आपका फ्रक्टोज भी है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगर हम इसके स्ट्रक्चर दिखा दें आपको, बिकॉज स्ट्रक्चर सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है। अगर मैं इसका स्ट्रक्चर दिखाऊं फ्रक्टोज का, यहां पर देखेंगे फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है। फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर, ये आपका फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर रहा, ये आपका फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर रहा, C H two O H C double bond O C C C और C H two O H, इधर लगता है आपका सॉरी एच और फिर आपका O H and O H, इधर आपका ओ एच एच ओ एच। ये रहा आपका स्ट्रक्चर। अब देखो उसमें क्या था, उसमें भी आपका ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, देखो यहां पर क्या होता है, यहां पर भी ये देखो सी एच टू एच नीचे से दूसरे वाले कार्बन से ही वहां पर भी कनेक्ट हुआ था, यहां पर भी नीचे से दूसरे वाले कार्बन में, बिकॉज वहां पर वो सिक्स मेंबर्ड रिंग बनाता था नीचे वाले से कनेक्ट के बाद करने के बाद, इसलिए वो सबसे ज्यादा क्या था, एक प्रकार से स्टेबल था। वैसे भी ये स्टेबल वगैरह नहीं होता, ये जो आपको दिया जा रहा है इसका नाम देखो क्या मैं बताया था एक बार, जस्ट एक सेकेंड, हेमी एसिटल। हेमी एसिटल आपका स्टेबल नहीं होता, बट अगर वो फाइव मेंबर रिंग या फिर सिक्स मेंबर रिंग में आ जाए तो वो बहुत ज्यादा स्टेबल होता है, फाइव और सिक्स के लिए। तो ग्लूकोज जो था वो सिक्स मेंबर रिंग बनाता था नीचे वाले कार्बन के लेकर के, इसलिए वो सबसे ज्यादा स्टेबल था, इसलिए उसको दिखाते थे। और ये आपका फाइव मेंबर रिंग बनाता है, दिखाता हूं। ओ एच को आप लिखो कुछ इस प्रकार से, ओ एच लिखोगे। अब देखो यहां पर यह हाइड्रोजन अटैक करेगा इस पे, देखना ध्यान से, यह हाइड्रोजन अटैक करेगा इस पे, ये जब टूटेगा तो इस पे ऑक्सीजन पे माइनस चार्ज आएगा, एच पे प्लस चार्ज आएगा, देखो इस पे प्लस चार्ज, इस पे माइनस चार्ज, ये करेगा अटैक इस पे, करेगा करेगा। तो सॉरी एक सेकंड, जस्ट एक सेकंड, जस्ट एक सेकंड, तुम क्यों आ गए जी, अबे हटता भी तो नहीं। <laughs> चलो मैं जितना लिखे थे वो उतना लिख लो, मैं हटाता हूँ एकदम से, उसके बाद ही समझाता हूँ ना फिर, क्योंकि ये हट जाएगा पूरा का पूरा। चलो पहले मैं आपको फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर बता देता हूँ। फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर, और अच्छा हुआ हट गया क्योंकि आप नीचे साइक्लिक स्ट्रक्चर भी बना सकते हो। फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर क्या होता है, सी एच टू ओ एच, एक सी दो तीन चार C H two O H, और इधर आएगा डबल बॉन्ड ओ, इधर आएगा H O H O H O H H H, ठीक। अब यहां पर ध्यान देंगे आप, इस ओ एच में जब ये आपका टूटता है, ये आपका टूटता है तो ये वाला ऑक्सीजन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचता है, तो ओ पे निगेटिव चार्ज, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज, तो ये अटैक करता है इस पे, ये अटैक करता है इस पे और जाकर कनेक्ट हो जाता है क्योंकि इस पे पॉजिटिव चार्ज आया। और ये हाइड्रोजन जो है, ये हाइड्रोजन जाकर ओ से रिएक्ट कर जाता है, ठीक है, हाइड्रोजन जाकर ओ से रिएक्ट कर जाता है। तो फाइनली हमारा बनता क्या है, ये स्ट्रक्चर जो बनता है हमारा कुछ इस प्रकार से, कार्बन सबसे ऊपर आपका C H two O H है। अब देखो सबसे ऊपर है, एक बार तो ये बाहर से, देखो बाहर से अटैक कर सकता है, एक बार ये अंदर से अटैक कर सकता है। जब ये टूट जाता है ना तो यहाँ पे sp3 हाइब्रिडाइजेशन होता है। कौन सा? sp3 हाइब्रिडाइजेशन। तो एक बार ये बाहर से अटैक कर सकता है, एक बार अंदर से अटैक कर सकता है। जब एक बार बाहर से अटैक करेगा तो ये कैसे मिलेगा स्ट्रक्चर इसका, देखना ध्यान से। सी राइट साइड में C H two O H, फिर लेफ्ट साइड में ऑक्सीजन है ही, ये देख पा रहे हो आपका ऑक्सीजन है ही, यहाँ पे ऑक्सीजन है ही, हाइड्रोजन इधर जाकर अटैक कर गया तो ये बन गया ओ एच, ओ एच। नीचे as it is carbon, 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 C H two O H. यहाँ पर क्या था? एच ओ एच, यहाँ पर ओ एच, यहाँ पे एच, यहाँ पे एच, और ये आपका कनेक्ट करेगा इससे ऑक्सीजन करेगा। बताओ सही है? ऐसे ही, ऐसे ही एक बार ओ एच राइट साइड आएगा और C H two O H left side जाएगा। तो यहां पर देखेंगे सेम स्ट्रक्चर देखेंगे कुछ इस प्रकार से होगा। ओ एच यहाँ पर देखो कार्बन है, ओ एच राइट साइड आया और C H two O H left side आया। कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन। देखो जो ग्लूकोज पढ़े होंगे उन्हीं को अच्छे से समझ में आ रहा होगा, अदरवाइज एक भी नहीं समझ पाओगे। C H two O H, इधर क्या है? एच है, जैसे जैसे जो है उसको लगा दो। ओ एच है, एच, इधर एच, और ये रहा आपका ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ठीक, ये रहा आपका ऑक्सीजन। तो इसमें आपने देखा OH अगर राइट साइड होता है, मैंने पहले भी बताया था, उसे क्या बोलेंगे? अल्फा। OH अगर लेफ्ट साइड होगा तो उसे बोलेंगे बीटा। OH अगर राइट साइड होगा तो उसे बोलेंगे अल्फा, OH अगर लेफ्ट साइड होगा तो उसे बोलेंगे बीटा। तो यहां पर क्या हो जाएगा, ये, ये आपका हो जाएगा बीटा डी फ्रक्टोज और ये होगा alpha D fructose, beta D fructose and alpha D fructose. आया समझ में? क्लियर हुआ? कोई पॉइंट ऐसा तो कोई पॉइंट नहीं जो ना समझ में आ जाए। हटाएं इसको।
अब इसका साइक्लिक स्ट्रक्चर अगर मैं बनाना चाहूं तो कैसे बनाऊंगा? दोनों का साइक्लिक स्ट्रक्चर, चाहे वो अल्फा डी फ्रक्टोज रहा हो चाहे वो बीटा डी फ्रक्टोज रहा हो, साइक्लिक स्ट्रक्चर देखो वो फाइव, ये वो सिक्स मेंबर रिंग था, वो सिक्स मेंबर रिंग था, इसलिए उसमें, उसमें देखो अगर आप पलटो, सब लोग ग्लूकोज वाला पलटो, कॉपी पलटो, सब लोग कॉपी पलटो, ग्लूकोज सबसे पहले ग्लूकोज देखो, उसमें पायरान मिला था, सब लोग देखो मैंने लिखा हुआ पायरान मिला था, इसमें फ्यूरॉन मिलेगा। सिक्स मेंबर रिंग में पायरान होता है, इसमें फाइव मेंबर रिंग को हम क्या बोलते हैं, फ्यूरॉन। यहां पर देखो कुछ इस प्रकार से स्ट्रक्चर होगा, कुछ इसका इस प्रकार से स्ट्रक्चर होगा, यहां पर ऐसे ऑक्सीजन, ये इस प्रकार का स्ट्रक्चर, इसे हम क्या बोलते हैं, इस स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, ये इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं फ्यूरॉन, फ्यूरॉन। तो इस प्रकार से बीटा डी फ्रक्टोज और अल्फा डी फ्रक्टोज का फिगर बनाते हैं हम लोग। सबसे पहले ऑक्सीजन लगाएंगे, ये ऐसे आपका ये भी बनेगा, बना। अब देखना ध्यान से, जब मैं बीटा डी फ्रक्टोज बना रहा हूंगा कुछ इस प्रकार से, लिखने का क्रम ही मेन होता है। मैंने इसके पहले भी बताया था कि जो भी राइट साइड आए उसे आप नीचे लिखते हो, हाँ या ना, जो भी राइट साइड आए उसे नीचे लिखते हो। तो पहले वाले कार्बन पे हम इसकी वैलेंसी कैसे दिखाते हैं, इसकी वैलेंसी कैसे हम, अ, अगर दिखाते हैं तो कैसे दिखाते हैं, ये फर्स्ट वाला कार्बन ये होगा, सेकंड ये होगा, थर्ड ये होगा, फोर्थ ये होगा, इस प्रकार से होगा, ठीक है, इसी प्रकार से होगा। तो इट मीन्स दैट आगे मैं बता भी रहा हूं कि कैसे वो, अ, किया जाता है, आपकी नंबरिंग कैसे की जाती है साइक्लिक स्ट्रक्चर में। पहले देख लो, जो राइट साइड है उसे नीचे लिखोगे, इस वाले कार्बन पे राइट साइड देखो, नंबरिंग अगर करना चाहो तो ये रहा नंबरिंग, नंबरिंग पहले देखो, हमेशा फ्रक्टोज में जो नंबरिंग हुई लिखो, हमेशा फ्रक्टोज में जो नंबरिंग होगी वो राइट साइड से ली जाएगी। ये देखो यहां से एक दो तीन चार पांच और छह, ऐसे कार्बन पे लिया जाएगा हमेशा। यहां पर भी एक दो तीन चार पांच छह, ऐसे ही नंबरिंग आपकी होती है, सेम टू सेम।
आप नंबरिंग कैसे करोगे, इधर लाओ अब दिखाते हैं, वैल्यू रखो। पहले वाले में जो राइट साइड देखो दूसरा वाला कार्बन तब ये हुआ, उस हिसाब से, उस हिसाब से दूसरा वाला कार्बन ये हुआ, बाकी तीसरा ये हुआ, चौथा ये हुआ, पांचवा ये हुआ, छठवां जो भी रहेगा उस पर ऐड कर देंगे। वैल्यू रखो। दूसरे वाले कार्बन पे एक C H two O H लिखा गया जो कि राइट साइड लिखा गया, राइट वाला नीचे लिखते हो, क्या लिखोगे, सी एच टू ओ एच, और ऊपर क्या है, ओ एच है आपका, ठीक है। तीसरे वाले कार्बन की बात करो, नीचे एच है, नीचे एच मतलब राइट साइड है तो नीचे, और लेफ्ट साइड ओ एच है। चौथे कार्बन की बात करें तो ओ एच राइट साइड है, नीचे एच। पांचवें कार्बन की बात करें तो नीचे सी एच टू एच, हम जानते हैं कि जो सबसे बड़ा ग्रुप होता है उसे हम ऊपर लिखते हैं, बड़े वाले ग्रुप को ऊपर लिखते हैं। ग्लूकोज से ही पता चल रहा है हमको C H two O H और एच। यहाँ पे जो नंबरिंग करोगे, ये आपका पहला कार्बन था, ये आपका लास्ट कार्बन था, ठीक है। इस हिसाब से आपकी नंबरिंग हो जाती है। ऐसे इसकी नंबरिंग अगर मैं करना स्टार्ट कर दूं तो नंबरिंग करने के बाद अगर मैं रखूं वैल्यू, इसमें दूसरे वाले कार्बन पर दूसरा वाला कार्बन दिखा दो कहाँ पर है, ये दूसरा कार्बन, ये तीसरा कार्बन, ये चौथा कार्बन, ये पांचवा कार्बन, ठीक है। दूसरे वाले कार्बन पर ओ एच राइट साइड है, लिख दो as it is, O H आपका राइट साइड है तो नीचे लिख जाएगा और C H two O H ऊपर लिखा जाएगा। बाकी सब कुछ सेम है, एच नीचे ओ एच ऊपर, ओ एच नीचे एच ऊपर, और इसमें हम जानते हैं जो बड़ा वाला ग्रुप होता है उसे हम ऊपर लिखते हैं तो सी एच टू ओ एच ऊपर रहेगा और एच। नंबरिंग कर दो, ये आपका पहला कार्बन था, ये आपका लास्ट था। दोनों में सिर्फ यही अंतर है। क्या अंतर है दोनों में? यहीं पर देखो, दोनों में यही अंतर है बस, ओनली। अल्फा में सी एच टू ओ एच ऊपर होगा और ओ एच नीचे होगा, बीटा में सी एच टू ओ एच नीचे होगा। यही याद कर लो दूसरे वाले कार्बन पे, याद भी करना नहीं है। कैसे जानते हो कि आपका अगर अल्फा कब मिलता है, जब ओ एच राइट साइड होता, तो ओ एच राइट साइड मतलब ओ एच नीचे, ओ एच नीचे होगा तो अल्फा, ओ एच ऊपर हुआ तो बीटा, ओ एच नीचे हुआ तो अल्फा, ओ एच ऊपर हुआ तो बीटा। चलो इसका नामन, नामकरण कर दे, नामनक्लेचर कैसे करोगे नामकरण इसका, आ जाओ दिखाते हैं। सबसे पहले इसको फ्यूरान बोलते हैं ना, तो ये क्या था हमारा बीटा डी, यहां पर लिखेंगे बीटा डी फ्रक्टोज, फ्रक्टो लिखेंगे, और इस पूरे फिगर को क्या बोलते हैं, फ्यूरान, तो क्या हो जाएगा फ्यूरानोज, फ्यूरानोज। इसको क्या लिखेंगे, अल्फा डी फ्रक्टोज ना, तो अल्फा डी फ्रक्टोज को लिखेंगे फ्रक्टो, फ्रक्टो फ्रक्टोफ्यूरानोज, क्योंकि इस फिगर को हम फ्यूरान बोलते हैं, वहां पर पायरॉन बोलते थे। यहां तक तो स्ट्रक्चर सबको समझ में आ गया, आई थिंक स्ट्रक्चर सबको आ गया होगा, स्ट्रक्चर में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है, नोट कर लीजिए। आई थिंक आप सभी को स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छे से समझाया गया। अब हम बढ़ते हैं प्रॉपर्टी की तरफ। फिजिकल प्रॉपर्टी पढ़ेंगे एंड केमिकल प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। नोट कर लीजिए इसको, टेक ए स्क्रीनशॉट सुन, सब लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, कोई प्रॉब्लम तो नहीं यहाँ तक आया सबको समझ में, क्लियर होता है? आगे बढ़ें, चले आगे, बहुत अच्छे। तो इस हिसाब से अगर देखेंगे हम कि कैसे आपका ये नॉर्मल स्ट्रक्चर था, उससे हमने साइक्लिक स्ट्रक्चर में चेंज किया, इस प्रकार से आप से, से, सेलेक्ट करते हो। अब आप लिखोगे प्रॉपर्टीज ऑफ फ्रक्टोज, हटा दें इसको। प्रॉपर्टीज ऑफ फ्रक्टोज, फ्रक्टोज की प्रॉपर्टी क्या होती है? सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी, देन हम लोग स्टडी करते हैं केमिकल प्रॉपर्टी। सबसे पहले लिखेंगे physical property, physical property, physical property, physical property क्या होती है, बारी बारी से देखेंगे समझ में आएगा। पहली फिजिकल प्रॉपर्टी, पहली फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है कि it is sweetest of all known sugar. जितने शुगर होते हैं, जितने भी शुगर हम जानते हैं, सभी शुगर में से सबसे ज्यादा स्वीट होता है आपका फ्रक्टोज ना। यहां पर लिखेंगे it is the, it is the sweetest of, S W double E T लिखो यार, नहीं तो पसीना होता उसका मतलब, sweetest of all known sugars. जितने भी शुगर आप जानते हो या फिर आज तक जितने भी शुगर खोजे गए उसमें सबसे ज्यादा मीठा आपका फ्रक्टोज होता है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है इसकी, second property, it is readily soluble in water, मतलब ये आसानी से वाटर में घुल जाता है, जैसे कि ग्लूकोज घुलता था। Sparingly soluble in alcohol, alcohol में बहुत ही स्पैरिंगली सॉल्युबल होता है, मतलब ये अच्छे से नहीं घुलता है। And insoluble in ether, ether में बिल्कुल भी नहीं घुलता। तो वही सेम चीज लिखेंगे इसमें, सेम चीज इसमें लिखेंगे, it is, it is readily, आसानी से, soluble, soluble in water, sparingly soluble in water, oh sorry alcohol, alcohol and insoluble in, insoluble in किसमें, ईथर, ईथर में ये इनसॉल्युबल होता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, नेक्स्ट प्रॉपर्टी, ये एक प्रकार का व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, तो लिखेंगे इट इज ए, और वो ग्लूकोज क्या था, कलरलेस हुआ करता था। It is, it is a white crystalline solid, white crystalline solid with melting point, MP लिख देते हैं, मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट 375 केल्विन, वो 391 केल्विन होता था और ये 375 केल्विन होता है, ऑलमोस्ट सेम होता, बहुत ज्यादा अंतर नहीं होता, थोड़ा सा अंतर है, हाँ, थोड़ा सा अंतर है, 16 केल्विन का अंतर है, 85 एंड 91, 16 केल्विन का अंतर। तो it is a white crystalline solid, वहां पर क्या लिखते थे, it is a colourless solid, crystalline solid which melting point is 391 kelvin. यहां पर होता है it is a white crystalline solid which melting point 375 kelvin. आगे लिखेंगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी कि fresh solution of fructose, fresh solution of fructose, fructose का जो फ्रेश सॉल्यूशन होता है हैज ए स्पेसिफिक रोटेशन, इसके पास स्पेसिफिक रोटेशन होता है कितना, माइनस एक सौ तैंतीस डिग्री। माइनस क्यों लगा गया, क्योंकि ये लीवो रोटेटरी होता है, लेफ्ट साइड मूव कराएगा तो माइनस एक सौ तैंतीस डिग्री फ्रेश जो होता है। और वहां पर क्या हुआ करता था, वहां पर 112.2 डिग्री ना, which changed to, which change to, to minus का 92 degree at equilibrium, at equilibrium due to meter, mutarotation, due to, मतलब फ्रेश जो आपका डी ग्लूकोज होता है, ओ सॉरी डी फ्रक्टोज होता है, ये 133 डिग्री लीवो रोटेटरी करता है, माइनस, माइनस एक सौ तैंतीस डिग्री पर रोटेट कराता है प्लेन पोलराइज लाइट को।
और अगर म्यूटा रोटेशन के कारण अल्फा डी फ्रक्टोज और बीटा डी फ्रक्टोज को एक ही सॉल्यूशन में मिला देते हैं, वो इक्विलिब्रियम में आने के बाद माइनस नाइनटी टू डिग्री पर वो रोटेट करा रहा होता है, जबकि ग्लूकोज क्या करा रहा था, 52.6 डिग्री पर रोटेट करा रहा था म्यूटा रोटेशन के कारण। जब आप अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज रखते थे, यहां पर अल्फा डी फ्रक्टोज और बीटा डी फ्रक्टोज रखोगे तो माइनस का बानवे डिग्री पर रोटेट कराता है। आ गया समझ में? एक नोट का पॉइंट लिख लेंगे सब लोग, नोट का पॉइंट लिखेंगे क्या कि जो फ्रक्टोज होता है वो कहां प्रेजेंट होता है। Fructose is present, fructose is present abundantly in fruit. Abundantly मतलब बहुत प्रचुर मात्रा में, बहुत अधिक मात्रा में, ये बहुत अधिक मात्रा में फलों में पाया जाता है, फलों में पाया जाता है। दैट इज वाई, इसलिए that is why it is called, इसलिए और एक नाम से जाना जाता है क्या, it is called fruit sugar, fruit sugar also. ये सबसे अधिक मात्रा में फलों में पाया जाता है, मीठे फलों में ना, मीठे फल जैसे हो गए आपके अंगूर हो गए, आम हो गए ना, ये सब मीठे फल हैं। तो मीठे फलों में पाया जाता है सबसे ज्यादा फ्रक्टोज, इसलिए इसे फ्रूट, फ्रूट शुगर भी कहते हैं। ठीक, नोट डाउन करिए। हम लोग केमिकल प्रॉपर्टी पर आगे बढ़ते हैं। Take screenshots, take screenshots, note down कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। केमिकल प्रॉपर्टी पर आगे बढ़ें। केमिकल प्रॉपर्टी पढ़ेंगे तो ये लेक्चर चला जाएगा डेढ़ घंटे का, तो हम लोग यहीं पैंतालीस मिनट पर ही ओके करते हैं। केमिकल प्रॉपर्टी आगे पढ़ेंगे और कुछ, अ, और भी इसके बारे में जानकारी देखेंगे कि कैसे ये भिन्न है ग्लूकोज से फ्रक्टोज जो है, और कैसे एक दूसरे से कनेक्ट करता है, तो वो सारी चीज़ें भी अगले लेक्चर में हम लोग देख लेंगे। सो नोट डाउन कर लीजिए फटाफट से। ठीक है, यहाँ तक सबको समझ में आ गया। सो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर साथ, इंतजार कीजिएगा नेक्स्ट लेक्चर का। बहुत ज़्यादा लंबा लेक्चर ना हो इसलिए हम यहीं पर ब्रेक करते हैं। सो, आप लोग जितना पढ़ाया गया उतना फटाफट से अपनी बुक नोटबुक में लिख लेंगे और इसे तैयार करते चलेंगे साथ साथ, जिससे आपकी स्टडी में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। सो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर साथ। टिल देन बढ़िया पढ़ाई करें। All the very best.